CM Arvind Kejriwal की आम आदमी पार्टी पर ईडी की तलवार लगातार लटकती हुई नजर आ रही है और हाल ही में दिल्ली सीएम और आप प्रमुख अरविंद केजरीवाल को ईडी ने शराब घोटाला मामले में आज ईडी के सामने पूछताछ के लिए समन भेजा है। हालांकि केजरीवाल ने गुरुवार सुबह ईडी को मेल के जरिए अपना जवाब भेज दिया है कि आज वो ईडी के सामने पेश नहीं होने वाले हैं। दरअसल इसकी वजह ये है कि मध्य प्रदेश में चुनावी अभियान के लिए वो रवाना होने वाले हैं। दरअसल सीएम अरविंद केजरीवाल मध्य प्रदेश में हो रहे चुनावी अभियान के लिए रवाना होंगे, इस वजह से वो ईडी दफ्तर नहीं जाने वाले हैं। तो वहीं दिल्ली में BJP ने सीएम अरविंद केजरीवाल के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और विरोध प्रदर्शन करके उनकी गिरफ्तारी की मांग की जा रही है। बीजेपी सांसद रमेश बिधूड़ी के साथ अन्य बीजेपी नेताओं ने राजघाट पर विरोध प्रदर्शन किया है।
तो केजरीवाल साहब को सीबीआई ने बुलाया। अब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा है 338 करोड़ रुपए का सीधा सीधा कहीं स्पष्ट घोटाला तो हमें दिखाई दे रहा है ईडी की रिपोर्ट के अनुसार। तो ईडी ने ये जांच करने के लिए जो इनके मुलजिमों ने कहा है कि केजरीवाल ने हमसे कहा ये हमारा आदमी खास है, इसे तुम बात कर लो, तो घोटाले का मास्टरमाइंड केजरीवाल है। अगर ईडी पूछताछ के लिए बुला रही है तो जाने में क्यों डर रहे हैं आप लोग?
जांच के लिए तो पहले भी बुलाया था ईडी ने, सुबह से शाम तक जांच आखिर उनसे हुई थी ना। अरेस्ट अगर उनको करना होता तब भी कर सकते थे। अब ईडी का तो काम है कि क्राइम को इन्वेस्टिगेट करना और कल्प्रिट को अगर वो है तो जेल तक भेजना, वही वो कर रही है। और हर नागरिक का ये कर्तव्य है कि ऐसी जांच एजेंसी की जांच में पूरी तरह से पार्टिसिपेट करना और उसके अंदर सहायता करना हर तरीके से। ये अगर कट्टर ईमानदार अपने आप को कहते हैं, कट्टर सच्चाई का पक्षधर कहते हैं, तो फिर जो है ये जांच से क्यों भाग रहे हैं?
इस बीच आम आदमी पार्टी के भी नेताओं के बयान सामने आए हैं। ईडी समन के इस पूरे मामले पर बोलते हुए दिल्ली के मंत्री और आप विधायक सौरभ भारद्वाज ने केंद्र पर निशाना साधा और कहा कि भाजपा सरकार सत्ता के नशे में चूर है और वो इतना अहंकारी है कि हर छोटी राजनीतिक पार्टी को कुचलना चाहती है।
ये बात तो आज हिंदुस्तान नहीं पूरी दुनिया देख रही है कि केंद्र सरकार अपनी सत्ता के नशे में इस तरीके से चूर है, इतना घमंड हो गया है उनको कि वो हर एक छोटे राजनीतिक दल को कुचलना चाहते हैं, मसलना चाहते हैं। आम आदमी पार्टी एक बढ़ती हुई राष्ट्रीय पार्टी है और पार्टी को कुचलने के लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार हर कोशिश कर रही है।
गौरतलब है कि दिल्ली मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने गुरुवार सुबह ईडी को भेजे गए अपने जवाबी पत्र में ईडी का समन नोटिस अवैध और राजनीति से प्रेरित बताया है। उन्होंने नोटिस के जरिए ये भी पूछा कि किस आधार पर उन्हें समन के लिए नोटिस भेजा गया है और ईडी को तुरंत इस नोटिस को वापस लेना चाहिए। बता दें कि इससे पहले दिल्ली शराब नीति घोटाले में पूर्व उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया और राज्यसभा सांसद संजय सिंह पहले ही गिरफ्तार हो चुके हैं। बहरहाल केजरीवाल अब कब ईडी दफ्तर जाएंगे, इस पर अभी तक सस्पेंस बना हुआ है। ईडी द्वारा केजरीवाल को शराब नीति घोटाला मामले में पूछताछ के लिए तलब किए जाने से आप पार्टी आग बबूला है और कहीं ना कहीं आप नेताओं को अब केजरीवाल की गिरफ्तारी का डर भी सता रहा है। तो फिलहाल के लिए इस खास खबर में बस इतना ही। ये खबर आपको कैसी लगी और इस पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और देश प्रदेश और दुनिया की तमाम खबरों से लगातार रहने के लिए अपडेट सब्सक्राइब करें हमारा चैनल India Public Khabar और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूलें।